बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 127 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 127 है अबाउट टाइम्ड वेट्स। प्रीवियसली हमने थ्रेडिंग डिस्कस की थी, तो ये टाइम्ड वेट्स की हमें थ्रेडिंग के अंदर ज़रूरत पड़ती है। इसके अंदर कोई स्पेसिफिक फंक्शन हैं, उनको यूज़ करके हम थ्रेड्स को वेट करा सकते हैं। वो कौन सा फंक्शन है? बड़ा सिंपल सा फंक्शन है, स्लीप का फंक्शन। स्लीप की मदद से जो थ्रेड है उसको, उससे जो प्रोसेसर है वो लिया जा सकता है, उससे प्रोसेसर छुड़वाया जा सकता है। अगर एक थ्रेड जो है वो स्लीप के फंक्शन को कॉल करेगी तो प्रोसेसर उससे ले लिया जाएगा और वो जो थ्रेड है वो वेट स्टेट के अंदर चली जाएगी। जब एक थ्रेड रन कर रही है तो वो कौन सी स्टेट के अंदर है? वो रनिंग स्टेट के अंदर है। जब स्लीप का फंक्शन एग्जीक्यूट होगा तो वो कौन सी स्टेट में चली जाएगी? वो वेट स्टेट के लिए चली जाएगी। और कितनी देर के लिए जाएगी? जितना टाइम आपने स्लीप के अंदर स्पेसिफाई किया होगा उतनी देर तक के लिए वो वेट स्टेट के अंदर है। अब वे वो टाइम पूरा होने के बाद क्या होगा? टाइम पूरा होने के बाद जो आपकी थ्रेड है वो फिर वेट से रेडी स्टेट के अंदर चली जाएगी और रेडी स्टेट के अंदर वो फिर से रनिंग स्टेट में जाने के लिए इंतज़ार करेगी। जो ही उसकी टर्न आएगी according to the scheduling policy वो रनिंग स्टेट के अंदर चली जाएगी। तो इस तरह से हम आ, जो थ्रेड है उसको पीरियोडिकली स्लीप करवा सकते हैं या उसको वेट स्टेट के अंदर डाल सकते हैं और फिर बाद में एक स्पेसिफिक पीरियड के बाद उसको फिर से आप रिज्यूम कर सकते हैं। तो ये स्लीप कैसे काम करता है, उसको यूज़ करने का तरीका बड़ा आसान है, वो हम देखते हैं। ये स्लीप का फंक्शन है। इस स्लीप के फंक्शन के अंदर आप नंबर ऑफ़ मिली सेकेंड्स पास कर रहे हैं। अगर यहाँ पे आप इनफाइनाइट स्पेसिफाई करेंगे तो उस केस के अंदर थ्रेड जो है वो दोबारा से कभी भी रिज्यूम नहीं करेगी, ये स्लीप ही करती रहेगी। और अगर आप यहाँ पे ज़ीरो स्पेसिफाई कर रहे हैं तो जो उस थ्रेड को जो भी टाइम स्लॉट मिली हुई है, जो टाइम क्वांटम मिला हुआ है, अगर उसका कुछ एक पीरियड गुजरा है और अभी थोड़ा हिस्सा उसका बाकी है तो बाकी वाला जो रिमाइंडर पार्ट है उसको वो छोड़ देगी, उसको रिलिंक्विश कर देगी, उसको छोड़ देगी, उसको इस्तेमाल नहीं करेगी। तो ज़ीरो का मतलब ये नहीं है कि वो ज़ीरो मिली सेकेंड्स के लिए स्लीप करेगा, यानी कि स्लीप ही नहीं करेगा। उसका मतलब ये है कि जो करंट स्लॉट है उसमें जो भी रिमेनिंग टाइम है उसको वो छोड़ देगी और फिर बाद में अगेन अगली स्लॉट के लिए वो वेट करेगी, अगली टर्न का वो वेट करेगी। जब भी उसको अगली स्लॉट मिलती है वहाँ से ऑनवर्ड्स अपनी वो एग्जीक्यूशन रिज्यूम करेगी। तो ये एक बड़ा एक इम्प्लिसिट सा तरीका है आपकी जो थ्रेड है उससे सीपीयू छुड़वाने का और आगे जो भी क्यू के अंदर थ्रेड पड़ी हुई है उसको सीपीयू देने का।
ये काम करने का एक और तरीका भी है, अगर कोई आपके पास स्पेसिफाइड थ्रेड है और स्पेसिफाइड थ्रेड को आपने सीपीयू देना है तो आपके पास फंक्शन होता है switch to thread. Switch to thread की मदद से आप की जो करंट थ्रेड है उसकी एग्जीक्यूशन वहाँ पर ही पॉज हो जाएगी और जो भी रेडी स्टेट के अंदर कोई और थ्रेड है जो वेट कर रही है अपनी टर्न का, उसको प्रोसेसर मिल जाएगा।